भारत के अतीत को भविष्य बनाने की कवायद शुरू हो चुकी है। Gajwa-ए-हिंद के सपने को जिंदा किया जा रहा है। आलम यह है कि जंग की आड़ में भारत को इस्लामिक राष्ट्र बनाने का षड्यंत्र रचा जा रहा है। आज जब Gajwa-ए-हिंद की बात उठी है तो पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के कट्टर मुस्लिम नेता जैद हामिद की कई बातें याद आने लगी हैं। ये वही लाल टोपी वाले हैं जो चौबीसों घंटे भारत के खिलाफ जहर उगलते हैं। इनकी माने तो भारत के साथ हर लेवल पर जंग Gajwa-ए-हिंद है। बाकायदा Gajwa-ए-हिंद का इतिहास बताते हुए मोहम्मद बिन कासिम को इसका जनक बताते हैं, महमूद गजनवी को Gajwa-ए-हिंद से जोड़ते हैं। अब्दाली से लेकर मौजूदा समय में पाकिस्तानी आर्मी जो हिंदुस्तान के मुशारिकों के साथ जंग लड़ रही है, उसे Gajwa-ए-हिंद का योद्धा बताते हैं। भारत पाकिस्तान के बीच लड़ी गई जंग 48 की पैंसठ और इकहत्तर और निन्यानवे, इन सबको Gajwa-ए-हिंद की लड़ाई बताते हैं। और जो कि बिना आग के धुआं नहीं उठता, इसलिए कई दफा भारत को इस्लामिक राष्ट्र बनाने की साजिशों का पर्दाफाश भी हुआ है। और ऐसे में इसका परमानेंट इलाज क्या कहता है, देश के अस्तित्व पर मंडराते इस खतरे को किस प्रकार PM Modi जड़ से खत्म कर सकते हैं? PM Modi चाहे तो Gajwa-ए-हिंद के सपने को मिनटों में दफन कर सकते हैं, लेकिन कैसे, बता रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता Ashwini Upadhyay.
मैं पहले भी कई बार कह चुका हूँ, शरीर में अगर कोई गांठ बन जाए उसको जल्दी से जल्दी निकाल देना चाहिए। अगर गांठ वो लंबे समय तक रहती है तो वो कैंसर बन जाती है। भारत में ऐसे ही बहुत सारे संगठन जो पहले छोटी-छोटी गांठ के रूप में थे, अब वो कैंसर बन चुके हैं। चाहे वो पीएफआई हो, चाहे पर्सनल लॉ बोर्ड हो, लक्ष्य सबका एक है, दो हज़ार सैंतालीस तक भारत में गजवा हिंद करना, भारत को एक कंप्लीट इस्लामिक राष्ट्र बनाना। समाधान तू तू मैं मैं नहीं है, समाधान आरोप प्रत्यारोप नहीं है, नूरा कुश्ती नहीं है, बतौलेबाजी नहीं है। शाम की टीवी की मीडिया में डिबेट जीतने से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, फर्क पड़ेगा कानून बनाने से। हमारे संविधान का आर्टिकल 11 कहता है कि भारत में एक नागरिकता कानून होना चाहिए, यूनिफॉर्म सिटीजनशिप कोड होना चाहिए। हमने आज तक बनाया नहीं। सबसे पहले सरकार को एक यूनिफॉर्म सिटीजनशिप कोड बनाना चाहिए और उसमें सेट कर देना चाहिए कि जो प्रियम्बल में लिखा हुआ है संविधान के इक्वलिटी को नहीं मानेगा, जस्टिस को नहीं मानेगा, लिबर्टी को नहीं मानेगा, फ्रेटर्निटी को नहीं मानेगा, यूनिटी को नहीं मानेगा, नेशनल इंटीग्रेशन को नहीं मानेगा, जो लिबर्टी ऑफ थॉट्स नहीं मानेगा, लिबर्टी ऑफ बिलीफ को नहीं मानेगा, उसको भारत की नागरिकता नहीं मिलेगी। अगर ऐसा कर देते तो बाकी ये, ये जितने गांठें बनी है ना, ये गांठें तब ठीक हो गई होती। ये गांठें इसलिए चल रही हैं कि हमने संविधान के जो प्रावधान हैं उनको भी नहीं इंप्लीमेंट किया, उनका ठीक से इंटरप्रिटेशन भी नहीं किया। हमने धर्म को रिलीजन समझ लिया, रिलीजन को धर्म समझ लिया है, जबकि धर्म और रिलीजन में जमीन आसमान का अंतर है। धर्म जोड़ता है, रिलीजन तोड़ता है, लेकिन हमने धर्म को रिलीजन समझ लिया। वो जो भी रिलीजन वसुधैव कुटुंबकम को नहीं मानते, नारी तू नारायणी को नहीं मानते, भारत में जो भी संगठन भारतीय संस्कृति को नहीं मानते, समता समानता समरसता को नहीं मानते, एकता भाईचारा को नहीं मानते, नारी तू नारायणी को नहीं मानते, सर्वमंगल मांगल्य सर्वे शिवे सर्वार्थ साधिकों को नहीं मानते, वसुधैव कुटुंबकम को नहीं मानते, उनको लाइसेंस क्यों दे रखा है? उनको बाकायदा फंडिंग हम क्यों करवा रहे हैं? इसलिए मेरा यह मानना है कि धर्म और रिलीजन को डिफाइन करने की जरूरत है और एक समान नागरिकता संहिता बनाने की जरूरत है। ये जितने भी देश विरोधी संगठन है, सबकी फंडिंग कैश में होती है। इनकी 90% फंडिंग कैश में होती है। जो भारत के अंदर ब्लैक मनी जनरेट होती है उससे फंडिंग होती है, या खाड़ी देशों से हवाला के जरिए होती है, पाकिस्तान से हवाला के जरिए होती है। लेकिन हमने कैश कैश लेन देन पे लिमिट सेट नहीं किया। आज भी 2000 की नोट चल रही है, 500 की नोट चल रही है, उसकी जरूरत ही नहीं। ये कैश हमारे लिए जहर के समान है। चाहे वो नक्सली हो, चाहे माओवादी हो, चाहे अलगाववादी हो, चाहे जिहादी हो, चाहे मजहबी उन्माद फैलाने वाले हैं, चाहे मिशनरी हो, सबकी फंडिंग कैश में हो रही है। जब तक ये कैश नहीं बंद होगा, इन संगठनों की कमर नहीं टूटेगी। हमने हमने आज तक यूनिफॉर्म पुलिस कोड नहीं बनाया। नतीजा यह है कि केरल की पुलिस अलग तरीके से काम कर रही है, बंगाल की पुलिस अलग तरीके से काम कर रही है, यूपी की पुलिस अलग तरीके से काम कर रही है। अगर हम जिहाद मजहबी उन्माद को रोकना चाहते हैं तो यूनिफॉर्म पुलिस कोड बनाना पड़ेगा, one nation one police code बनाना पड़ेगा, यूनिफॉर्म जुडिशियल कोड बनाना पड़ेगा। पूरे देश की जुडिशरी, पूरे देश की कोर्ट एक तरीके से काम करे, उसके लिए one nation one code, one judicial code बनाना पड़ेगा। हम चाहते हैं अगर जिहाद मजहबी उन्माद कट्टरवाद घुसपैठ धर्मांतरण रुके, हमें one nation one administrative code बनाना पड़ेगा। पूरे देश के कलेक्टर कप्तान एक तरीके से काम करें। अगर हम चाहते हैं कि इन जिहादी संगठनों की कमर टूटे तो हमें यूनिफॉर्म टैक्स कोड लागू करना पड़ेगा। अगर हम चाहते हैं भारत में जिहाद मजहबी उन्माद कट्टरवाद कम हो तो जो मुगलों ने मदरसा शुरू किया था उसको बंद करना होगा, अंग्रेजों ने जो मिशनरी स्कूल शुरू किया था उसको बंद होना बंद करना पड़ेगा। भारत में one nation one education board बनाना पड़ेगा, वन नेशन वन सिलेबस लागू करना पड़ेगा, सब अपनी अपनी मातृभाषा में पढ़ें, सिलेबस करिकुलम कॉमन करना पड़ेगा।
हम जिहाद मजहबी उन्माद रोकना चाहते हैं तो हमें भगवत गीता, रामचरितमानस, रामायण को अनिवार्य करना होगा स्कूलों में, प्राइमरी स्कूलों में। अब आप सोच रहे हो भारत सेकुलर है, तो हाँ, भारत में संविधान में ये लिखा है कि आप रिलीजियस बुक नहीं पढ़ाएंगे। ये भगवत गीता, रामचरितमानस, रामायण ये रिलीजियस बुक नहीं है, ये धार्मिक पुस्तकें हैं। इसमें किसी एक संगठन के लिए नहीं है, किसी एक कम्युनिटी के लिए नहीं है, ये सबके कल्याण के लिए। हमने न तो शिक्षा का भारतीकरण किया, न हमने चिकित्सा का भारतीकरण किया, न हमने न्यायिक व्यवस्था का भारतीकरण किया, न हमने पुलिस व्यवस्था का भारतीकरण किया, न हमने प्रशासनिक व्यवस्था का भारतीकरण किया। ऊपर से वहशी दरिंदों के नाम पे सड़क मोहल्ले गलियां चल रही हैं, तो जो वह, जो उनके समर्थक हैं वो और मोटिवेट हो रहे। ना हमने गुलामी का नाम मिटाया, ना हमने गुलामी का निशान मिटाया, ना गुलामी की कुरीतियां खत्म किया, ना गुलामी की कुप्रथाएं खत्म किया, ना गुलामी की पुलिस व्यवस्था बदली, ना गुलामी की प्रशासनिक व्यवस्था बदली, ना गुलामी की शिक्षा व्यवस्था बदली, ना गुलामी की न्यायिक व्यवस्था बदली, ना गुलामी की टैक्स व्यवस्था बदली, ना गुलामी की व्यापार व्यवस्था बदली, ना गुलामी की प्रशासनिक व्यवस्था बदली। कुछ भी तो हमने नहीं बदला है। और जब नहीं बदला है तो फिर जिहाद भी चल रहा है, मजहबी उन्माद भी चल रहा है, नशा तस्करी भी चल रही है, मानव तस्करी भी चल रही है, सोना तस्करी भी चल रही है, घुसपैठ भी चल रही है, रोहिंग्या भी आ रहे हैं, बांग्लादेशी भी आ रहे हैं और आके यहां बसते चले जा रहे हैं। बाहर की फंडिंग कांग्रेस ने 2010 में यहां पे फंडिंग कराने के लिए कानून बनाया एफसीआरए, हमने उसको खत्म नहीं किया। तो देश विरोधी एनजीओ, देश विरोधी पत्रकारों, देश विरोधी कलमकारों, देश विरोधी लेखकों, बुद्धिजीवियों को फंडिंग आज भी हो रही है। फंडिंग न, जब तक फंडिंग नहीं रुकेगी तब तक उनका एजेंडा नहीं रुकेगा। हमने उनके इकोसिस्टम को तोड़ने के लिए फंडिंग पे काम नहीं किया। भारत के अंदर जो ब्लैक मनी जनरेट हो रही है, नशे जो ड्रग स्मगलिंग के जरिए कहां जा रही है, वो भारत को बर्बाद करने में खर्च हो रही है। वो यहाँ पे यंग जनरेशन को बर्बाद करने में खर्च हो रही है। नशा तस्करी के कारण, अश्लीलता के कारण हमारी यंग जनरेशन बर्बाद हो रही है। घुसपैठ और धर्मांतरण, जनसंख्या विस्फोट के कारण डेमोग्राफी बदल रही है। नतीजा क्या है? नतीजा यह है कि भारत के 9 राज्यों में खत्म हो चुके हैं, भारत के 200 जिलों में खत्म हो चुके हैं, तहसील के हिसाब से भारत की 1500 तहसीलों में खत्म हो चुके हैं। और आज भी तू तू मैं मैं, आरोप प्रत्यारोप, नूरा कुश्ती, बतौलेबाजी, बस धरातल पे काम नहीं हो रहा जिससे कि ये रुकेगा। एक बात याद रखिएगा, मठ मंदिर बनाने से हिंदू नहीं बचेगा। अगर मठ मंदिर बनाने से हिंदू बचता तो अफगानिस्तान में आज भी हिंदू राष्ट्र होता, पाकिस्तान में भी सारे हिंदू रहते, बांग्लादेश में भी हिंदू रहते। हिंदू बचेगा तब मठ मंदिर बचेगा। और हिंदू कैसे बचेगा? वो जब घुसपैठ रुकेगी, धर्मांतरण रुकेगा, जनसंख्या विस्फोट रुकेगा। हमने घुसपैठियों और उनके मददगारों की 100% संपत्ति जब्त करने, नागरिकता खत्म करने, आजीवन कारावास, फांसी देने के लिए कानून नहीं बनाया। हमने धर्मांतरण कराने वाले जिहादियों, मिशनरियों की और उनके मददगारों की 100% संपत्ति।